नमस्कार, टर्निंग पॉइंट में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ साइमा। बुलंदी देर तक किस शख्स के हिस्से में रहती है? बहुत ऊंची इमारत हर घड़ी खतरे में रहती है। लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस पार्टी का यही हाल है कि वो अब हर वक्त खतरे में है और उसके नेता कब उसको अलविदा कहकर बीजेपी का दामन थाम ले कोई नहीं जानता। लेकिन जिस वक्त सियासी गलियारों में कांग्रेस को लेकर चर्चाएं हो रही थी कि ऐसे में खबर ने कांग्रेस के लिए मुश्किलें और ज्यादा बढ़ा दी हैं, क्योंकि अब कांग्रेस को छोड़ने वाले नेताओं के लिस्ट में ऐसा नाम शामिल हो गया है जिसके बाद कांग्रेस पार्टी में हड़कंप मचा हुआ है। वो शख्स जो कांग्रेस का मुख्यमंत्री रहा हो, क्या अब वो भी कांग्रेस को अलविदा कहने वाला है? ये कयास लगाए जाने लगे हैं। तो कौन है वो कांग्रेस का नेता और किसके बयान से कांग्रेस पार्टी में मच गई है भगदड़, सब कुछ आपको पॉइंट टू पॉइंट बताते हैं। कांग्रेस पार्टी में मचा भयंकर बवाल, कमलनाथ को लेकर अटकलें तेज, क्या बीजेपी से मिला नाथ को न्योता, राम के नाम पर क्या होगा एमपी में खेला। लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस पार्टी पूरी तरह से बिखर चुकी है, क्योंकि विपक्ष के दम पर कांग्रेस ने भी पीएम मोदी को हराने का सुनहरा ख्वाब सजाया था, जो पूरी तरह से चकनाचूर हो चुका है। पीएम मोदी को हराने के लिए बना विपक्षी गठबंधन अपनी आखिरी सांसें गिन रहा है। एक एक करके सभी पार्टियां विपक्षी गठबंधन से किनारा कर रही हैं। कांग्रेस को जबरदस्त झटके लग रहे हैं। ऐसे में जब कांग्रेस बुरी तरह से बिखर चुकी है तो कांग्रेस के एक और दिग्गज नेता को लेकर सियासी बाजार काफी ज्यादा गर्म हो गया है, जिसने कांग्रेस के लिए बड़ी मुसीबत खड़ी कर दी है। तो चलिए उस नेता के नाम से भी पर्दा हटाते हैं और बताते हैं कि आखिर क्यों कांग्रेस में नेताओं की दिलचस्पी धीरे-धीरे खत्म होती जा रही है। लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस के दिग्गज नेता और मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम कमलनाथ को लेकर इस वक्त चर्चाएं काफी तेज हो गई हैं और कहा यह जा रहा है कि वो भी किसी भी वक्त अपना पाला बदलकर बीजेपी का दामन थाम सकते हैं। और ये कयास उस वक्त ज्यादा सच लगने लगे जब एमपी बीजेपी के अध्यक्ष ने कमलनाथ को ऑफर दे दिया, जिसने कांग्रेस पार्टी की नींद उड़ा दी है। पूर्व लोकसभा स्पीकर के बाद में अब मध्य प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष वीडी शर्मा ने कांग्रेस के दिग्गज नेता कमलनाथ को बीजेपी में शामिल होने का ऑफर दे दिया। शर्मा ने कहा है कि पूर्व मुख्यमंत्री का सत्तारूढ़ दल में शामिल होने का स्वागत किया जाएगा। अगर उनके दिल में ये दर्द है कि कांग्रेस ने राम मंदिर प्रतिष्ठा समारोह के निमंत्रण का बहिष्कार करके भगवान राम का अपमान किया है तो वो बीजेपी में आ सकते हैं। शर्मा ने ये टिप्पणी भोपाल में मीडिया से बातचीत के दौरान की। उन्होंने कमलनाथ के भाजपा में शामिल होने की अफवाहों पर यह बयान दिया, जिसने सियासी बाजार काफी ज्यादा गर्म कर दिया है।
दरअसल वीडी शर्मा ने कहा है कि अगर किसी को भाजपा नेतृत्व और उसकी नीतियों में विश्वास है तो ऐसे लोगों के लिए पार्टी के दरवाजे खुले हैं। हमने कांग्रेस के उन लोगों के लिए अपने दरवाजे खोल दिए हैं जो मानते हैं कि उनकी पार्टी ने राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह का बहिष्कार किया है। भारत के मन में राम है, हृदय में राम बसे हैं। कांग्रेस ने उनका अपमान किया। अगर इन नेताओं के दिल में दर्द है तो उन्हें मौका देना चाहिए और आपको जो नाम कमलनाथ ले रहे हैं, अगर उनके दिल में ऐसी पीड़ा है तो मुझे लगता है कि उनका पार्टी में स्वागत है। कांग्रेस पार्टी के नेताओं का कहना है कि नाथ के भाजपा में शामिल होने की चर्चाएँ लोकसभा चुनाव से पहले नेताओं की खरीद फरोख्त के लिए सत्तारूढ़ पार्टी की तरफ से फैलाई गई अफवाहों से ज्यादा कुछ भी नहीं है। दरअसल आपको बता दें कि जबलपुर के मेयर जगत बहादुर सिंह अन्नू के साथ ही नाथ के कई करीबी नेता कांग्रेस छोड़कर भाजपा में पहले ही शामिल हो गए हैं। कमलनाथ से इस महीने की शुरुआत में जब बीजेपी में जाने की अफवाहों के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा था कि बहुत सारी अफवाहें चल रही हैं, मैं इनके बारे में क्या कह सकता हूं। कमलनाथ और उनके बेटे छिंदवाड़ा के मौजूदा सांसद नकुलनाथ इन दिनों संसदीय क्षेत्र के दौरे पर हैं। कांग्रेस आला कमान की तरफ से औपचारिक घोषणा नहीं किए जाने के बावजूद नकुल ने खुद को छिंदवाड़ा से लोकसभा प्रत्याशी घोषित कर दिया है। नाथ छिंदवाड़ा के कई गांवों की आभार सभाओं में भाग भी ले रहे हैं, जहां वो कांग्रेस नेताओं और कार्यकर्ताओं के साथ ब्लॉक स्तर की बैठकों में शामिल होने के अलावा स्थानीय लोगों से भी मिल रहे हैं। इस महीने की शुरुआत में ही भाजपा नेता सुमित्रा महाजन ने कहा था कि अगर वो यानी नाथ आना चाहते हैं और देश के लिए अच्छा काम करना चाहते हैं तो उन्हें राम का नाम लेकर काम करना चाहिए। जो लोग काम के लिए जुड़ना चाहते हैं उन सभी का स्वागत है। तो वहीं दूसरी तरफ वरिष्ठ भाजपा नेता और राज्य के शहरी विकास और आवास मंत्री कैलाश विजयवर्गीय ने कहा था कि नाथ के लिए सभी दरवाजे बंद हैं। पूर्व सांसद ने कहा था कि हम उन्हें स्वीकार नहीं करेंगे, हमारे दरवाजे बंद हैं, हम उन्हें क्यों लेंगे? जब आप बाजार जाएंगे तो आप ताजा फल लेंगे या सड़ा हुआ? इतना ही नहीं, एक तरफ तो बीजेपी के अध्यक्ष ने कमलनाथ को ऑफर दे दिया है, तो वहीं दूसरी तरफ कमलनाथ उनके बेटे ने सारी यात्राएं रद्द करके दिल्ली कूच कर दिया, जिसने सियासी बाजार को और ज्यादा गर्मा दिया। मध्य प्रदेश की राजनीतिक गलियारों में अटकलें ये लगाई जा रही है कि कमलनाथ भाजपा में जा सकते हैं। 17 फरवरी को कमलनाथ फिर से दिल्ली पहुंच गए। अपने दिल्ली प्रवास के दौरान ही कमलनाथ भाजपा के कई नेताओं से मुलाकात करने के भी कयास लगाए गए। बताया गया कि कमलनाथ 5 दिन के छिंदवाड़ा दौरे पर थे, जिसे रद्द करके अचानक से उनका दिल्ली दौरा तय हो गया। हालांकि कुछ दिन पहले ही कमलनाथ से जब ये सवाल पूछा गया था कि क्या वो भाजपा में शामिल हो रहे हैं, इस पर उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि वो कांग्रेस छोड़कर कहीं नहीं जा रहे। वहीं इससे पहले बीजेपी की पूर्व लोकसभा स्पीकर सुमित्रा महाजन ने भी कमलनाथ को बीजेपी में शामिल होने का खुले तौर पर ऑफर दिया था। उन्होंने कहा था कि कमलनाथ अगर आना चाहते हैं तो राम का नाम लेकर आ सकते हैं। ऐसे में जब कमलनाथ छिंदवाड़ा पहुंचे और उनसे ताई के ऑफर पर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा था कि वो ऐसा कह रही हैं, लेकिन पत्रकारों का क्या कहना है।
इसके अलावा विधानसभा सत्र के दौरान ही वैलेंटाइन डे के दिन सदन में चर्चा के दौरान कैलाश विजयवर्गीय ने भी कहा था कि कमल से प्यार का इजहार किया जाता है और कमलनाथ यहाँ बैठे हैं। ऐसे में कमलनाथ को लेकर बीजेपी के नेता लगातार बयानबाजी भी कर रहे हैं। हालाँकि कमलनाथ ने भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने की अटकलों को खारिज कर दिया था, लेकिन कांग्रेस के राज्यसभा उम्मीदवार अशोक सिंह के नामांकन के दौरान भी कमलनाथ शामिल नहीं हुए, जबकि वो प्रस्तावक भी थे। ऐसे में राज्यसभा चुनाव के बाद अब जिस तरह से वीडी शर्मा ने एक बार फिर से कमलनाथ को लेकर बयान दिया है, उससे मध्य प्रदेश का सियासी पारा गरमाता हुआ नजर आ रहा है। खबर तो ये भी निकलकर सामने आई कि भारतीय जनता पार्टी से डील भी मुकम्मल हो चुकी है। जब ये खबर सामने आई कि अचानक से कमलनाथ और उनके बेटे और सहयोगियों के साथ दिल्ली कूच कर रहे हैं, तो पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ को कई तरीके के सवालों के घेरे में भी रख दिया गया और उनको लेकर कई सवाल भी उठने लगे। दरअसल खबर ये भी आई कि छिंदवाड़ा के साथ ही पार्टी के बाकी विधायकों से नाथ के नेताओं ने फोन पर बातचीत की। कमलनाथ के साथ दर्जन भर से ज्यादा विधायक और काफी संख्या में कांग्रेस जन पार्टी छोड़कर बीजेपी का दामन थाम सकते हैं। सूत्रों के मुताबिक कमलनाथ की भाजपा में एंट्री दिल्ली में ही होगी। अगर कोई समस्या आई तो भी पिता पुत्र और उनके सहयोगियों के कांग्रेस छोड़कर भाजपा में जाने में बहुत ज्यादा वक्त नहीं लगेगा। वहीं पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के तीसरे पुत्र यानी कमलनाथ को तीसरा पुत्र बताया जाता है। आखिर पार्टी क्यों छोड़ना चाहते हैं, ये भी एक बड़ा सवाल है। इस बड़े सवाल की गूंज मध्य प्रदेश से लेकर पूरे देश में हो रही है। पार्टी में ही विरोधी तंज कसते हुए नजर आ रहे हैं। अभी हाल ही में मध्य प्रदेश विधानसभा में कांग्रेस की करारी हार के बाद कांग्रेस ने संगठन में बदलाव किया। राहुल गांधी के करीबी माने जाने वाले जीतू पटवारी को कमलनाथ की जगह प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त किया गया। कांग्रेस ने तीन युवा नेताओं को कमान सौंपी। जीतू पटवारी को प्रदेश अध्यक्ष, उमंग सिंघार को नेता प्रतिपक्ष और सत्यदेव कटारे को उप नेता प्रतिपक्ष नियुक्त किया गया। इसके बाद से कमलनाथ नाराज बताए जा रहे हैं। कमलनाथ कांग्रेस के कई बड़े कार्यक्रमों से भी दूर रहे, जिसके बाद से उनके बीजेपी में शामिल होने की अटकलों को बल मिल रहा है। जीतू पटवारी के कार्यभार संभालने का मौका हो या फिर राज्यसभा के लिए कांग्रेस उम्मीदवार अशोक सिंह का नामांकन हो, कमलनाथ इन कार्यक्रमों से दूर ही रहे। वहीं कमलनाथ इन दिनों बीजेपी को लेकर नरम भी नजर आ रहे हैं। कमलनाथ इन दिनों छिंदवाड़ा दौरे पर थे, फिर भी उसके बाद कमलनाथ भोपाल में आयोजित कार्यक्रम में शामिल नहीं हुए। कमलनाथ ने अशोक सिंह को राज्यसभा का उम्मीदवार बनाए जाने की बधाई सोशल मीडिया में दी, लेकिन उनका नामांकन के दौरान भोपाल नहीं पहुंचना बहुत बड़े संकेत देता है। कमलनाथ और उनके बेटे नकुलनाथ छिंदवाड़ा दौरे पर थे और लगातार स्थानीय कार्यक्रमों से शामिल होने में नदारद भी नजर आए। और हाल ही में यह दावा भी किया गया था कि कमलनाथ दिल्ली में पीएम मोदी से मुलाकात करने के लिए वक्त भी मांग रहे हैं। कांग्रेस के केंद्रीय नेतृत्व ने 22 जनवरी को अयोध्या में आयोजित राम मंदिर के उद्घाटन में शामिल होने से इनकार कर दिया था। इसके बाद कमलनाथ और उनके बेटे नकुलनाथ ने छिंदवाड़ा में भगवान राम के नाम के पर्चे भी बांटे थे और इसके साथ ही कमलनाथ ने लोगों से अपील भी की थी कि कम से कम 108 बार भगवान राम का नाम लिखे। कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता आलोक शर्मा ने कमलनाथ पर भी बड़े आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा था कि कमलनाथ के पिछले पांच से छह साल के कार्यकाल को देखकर लगता है कि वो खुद नहीं चाहते थे कि मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बने। टिकट वितरण में भी उन्होंने अहंकार दिखाए और उसके बाद प्रवक्ता के खिलाफ पार्टी हाईकमान ने एक्शन भी लिया था। लेकिन एक बार फिर से अब कमलनाथ को लेकर चर्चाओं का बाजार गर्म है, तो देखना बेहद ही दिलचस्प होगा कि क्या कमलनाथ कांग्रेस को छोड़कर बीजेपी का दामन थामेंगे और अगर ऐसा होता है तो लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस पूरी तरह से बैकफुट पर आ जाएगी। आपका क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताइए। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए capital TV के साथ। नमस्कार।